महा मंगल सुत्र नमबर नो इसमें 27, 27, 29 और तीस चार मन के चार मोती चार इसमें जो यह ले हैं चार इसमें ही रहे हैं खंती चे सो वचसता समडा नंग चे दस्सनंग कालेन धम साकच्छा एतन मंगल मुत्तमंग खंती चे खंती माने जो होता है पाली के अंदर खंती माने च्छमा Forgiveness Sorry तो जो गुण है सबसे important हो है खंती का गुण होना चाहिए च्छमा करने का गुण होना चाहिए किसी सामने वाले विक्ति को च्छमा करने का फायदा क्या होता है बहुत साइब लोग कहते हैं च्छमा करके क्या मिलेगा किसी ने कोई गल्ती की और वो गल्ती सामने वाले ने की आपको ने उसको देखा या नहीं देखा और सामने वाले ने उसकी च्छमा मांगी या नहीं मांगी मगर आप उसको छमा कर दे तीन तरह से छमा होती है मन से वचन से और करम से आप तीनों तरह से उसको छमा कर दे उससे सामने वाले को कुछ लाब हो या ना हो मगर आपको जरूर लाब होगा क्या लाब होगा एक तो जो उसने काम खराब किया है या जो उसने आपके साथ में अच्छा नहीं किया है वो आपके मन से डिलीट हो जाएगा आपके दिमाग से निकल जाएगा आपके brain से आपके processor से वो file खतम हो जाएगी तो उसके जब वो बारबार दिमाग में नहीं आएगी तो आपके सरी पर गुसा नहीं आएगा, वीर्सा नहीं आएगी, जलन नहीं आएगी, आपको परिशन नहीं होगी, तो आप आराम से सोएंगे, तो सरी आपका ठीक रहेगा, तो आपकी आयू लंबी होगी, आप जब किसी को छमा करके आएंगे, तो घर तक पहुंसते पहुं नुक्सान्त होगा तो आपके काम भी बढ़िया होंगे अगर मानलो आपने छमा नहीं किया तो आप बढ़ बढ़ाते रहेंगे आप गुसे में रहेंगे आप इर्षा में रहेंगे आप परिसान रहेंगे आप उद्धिंग रहेंगे बहुत ज़्यादा हाई पर रहेंगे त सो वच्चसता को जो पाली है उसको संस्काइट भासा में आग्या कारिता बोलते हैं, यानि ओविडियन्स, आग्या कारिता का मतलब है कि आपको जो आग्या दी गई है, क्योंकि आग्या हमेशा बड़ो से दी जाती है, छोटे आग्या नहीं देते, छोटे तर रुकेश्ट क करते हैं, याचना करते हैं, और जो बड़ी लोग है, बड़े का मतलब है, जो जानकारी में बड़े हैं, या जो उम्रों में बड़े हैं, या जो समझ में बड़े हैं, या जो आपकी घर के हिसाब से जो आपका घर में, जो आपका रिस्ते का नाता है, उसके हिसाब से बड करना है क्योंकि उनके पास में experience है आग्या करने का मतलब यह नहीं है कि आपने आँख बंद करके बेफ़कूफों की तरह आग्या का पालन करना है सही काम की आग्या का पालन करना है भगवान बुद्ध के सभी संदेशों में सम्यक सब्द understood है और छुपा हुआ होता है कोई आप से ये कहे बड़ा के चाकू लो सामने वाले के पेट में गुछर दो तो ये आग्या का पालन नहीं करना है कभी आप कहो के महा मंगल सूत में तो लिखाता कि आग्या का पालन करना है और हमें तो आग्या मिली तो हमने तो चाकू गुछेड दिया या गोली मार दी या बड़े किसी ने कहा कि सराब पी लो तो हमने शराब पी ली या जुआ खेल लो या चोरी कर लो भगवान बुद्ध ने सम्यक जितने भी कम्मंत है यानि काम करने वाले जितने भी समय काम है, सही काम है उनी के लिए हैं, सारी बातों में भगवान बुद्ने समयक सब्द जोड़ा हुआ है उनका जो एट फोल्ड पात है यानि के जो आठ हंगों का पात है जिसको आश्टांगिक मार्ग बोलते हैं सील समाधी पर गया उसमें सारी चीजों में समयक लगा हुआ है तो समयक को कहीं नहीं जाता समयक को सम्मा भी बोलते हैं सम्मा माने राइट पिल्कुल ठीक है तो यहां जो आपने आग्या पालन करना है वो सही करना है अगर गलत है तो मने कर देना है बेलकर उसका विरोध भी करना है उसके बाद आता है समणान नंचे दसनन समणानच दसनन का मतलब है जो समण है समण का मतलब है समणी भी हो सकती है, समणा भी हो सकता है यानि कि जो सादू है, जो लोग ने पंसिल की मेहनत की है या जो इस रास्ते पे चलते हैं, या चलने की कोशिश कर रहे हैं, वो जितने भी समण लोग हैं, समण लोग बहुत हो सकते हैं, जो पांसी का पालन करते हैं, या जो सुद्ध हैं, या जो अच्छे हैं, या जो भिकको बन चुके हैं, या जो पहले भिकको भिककोडी मने हैं, उन्हों सभी का दसन करना है दसन का मतलब है कि उनकी सेकल नहीं देखनी है पूजा नहीं करनी है दसन का मतलब यह है कि उनको देखना है उनकी आचार विवार को देखना है वो कैसे काम करते हैं उसको देखना है वो कैसे चलते हैं उसको देखना है उनकी दिन्चरिया क्या है वो देख़ना है जीवन का वो कैसे पलं करते है वो देखना है उनका जीवन इतना सुख ही क्यों है, शांत है ये देखना है, इसको जाचना परता है इसको दसन बोला है दसन का मुझत यह रही है कि आपके साम साबने कोई आ गया, कोई भिकु आ गया, भिकुड़ी आ गया और आप उसका फोटो खिंचने हों देख रहे हैं हमें तो महामंगल सूत में 29 नमबर पे ऐसा कहा था कि जो समणा है, जो सादू-साद्मी है उनको देखना है और आप लगे कालिन धम साकच्छा का मतलब है कि कालिन माने समय अनुसार, समय समय पर और समय के द्वारा और धम साकच्छा का मतलब है साकच्छ जो बोलते हैं, उसको बोलते है चर्चा को, परी चर्चा को तो धम साकच्छा का मतलब है धम की चर्चा करना समय समय के आनुशार समय समय पर तालेन धंग साकच्छा यानि कि धंभ की चलचा प्रामर्स करते रहना है आपस में जिकृ करते रहना है इसलिए धंभ अपनी सुद्ध वस्ता में रहता है ठीक ऐसे जैसे पानी को अगर हिलाते रहेंगे आप तो पानी सुद्ध रहेगा पानी या उसमें कीड़े पर जाएंगे खराब हो जाएगा इसलिए हिलता पानी चलता पानी साफ रहता है समुन्दर इसलिए साफ रहते हैं सारे बेसा कितने बड़े और गहरे हैं कि वो हिलते रहते हैं उनमें लहरे आती रहती हैं वो अपने आपको साफ करते रहते हैं ऐसे धम की चर्चा और परिचर्चा अगर होती रहेगी तो धम में गंदगी नहीं आएगी धम साफ होता रहेगा धन्यवाद आपने मंगल सुथ का नाम सुना होगा बड़ी-बड़ी emotional पिच्चर आती है मंगल सुथ के ओपर इस तरही अपनी जान देने को तैयर होती है मगर जब विलिन यानि जो खलनायक होता है अगर वो मंगल सुथ पे हाट डाले तो हीरो को गुस्सा आता है जो महिला है वो आग बगुला हो जाती है उसमें सकती आ जाती है मेरा मंगल सूत छीना तो समझो मेरे पती के प्रान छीन दिये ऐसी महिमा मंडित करके मंगल सूत की डालते हैं ताकि मंगल सूत रुबिके और ब्यापार चले क्योंकि मंगल सूत में जो मनके होते हैं यानि कि जो मनी होती हैं काले-काले मोती होते हैं वो भी तुलते हैं सोने के साथ में, उनका पैसा लगता है तो उसमें अच्छी कमाई ज़्यादा होती है मंगल सुत्र बेसिकली एक गले में पहनने का ऐसा एक अभुशन है, एक ऐसा विभुशन है जिसमें काले मन के लगे होते हैं और ट्रेडिशनली तो पीले धागा होना चाहिए, अभी सोने में भी वो आता है मैंने बहुत चाना मगर मंगल सुत्र के वारे में आपको इससे ज़्यादा जानकारी कोई देगा नहीं बेसिकली मंगल सुत्र जो है वो पुरसों के और महिलाओं के यानि के जो नर है और नारी है दोनों के ही पहनने की चीज़ है बच्चे भी पहन सकते हैं, बुड़े भी पहन सकते हैं, सब ही पहन सकते हैं क्योंकि मंगल सूत बहुत कमाल की चीज है उसको पहनना चाहिए और अगर आप उसे पहनते भी नहीं है तो कोई बात नहीं मगर उसे मानना जरूर चाहिए उसकी प्रैक्टिस जरूर करनी चाहिए अगर मंगल सूत को आप मानते नहीं है प्रैक्टिस नहीं करते हैं तो सच मे यहां बोला जाता है पाली में इसको सुत बोलते हैं यानि कि ऐसे वचन ऐसी बात जो आपका कल्यान करें और अगर महा लगा दें पहले तो महा मंगल सुत हो जाता है यानि कि बड़े कल्यान करने वाले अच्छा करने वाले सुत इन सुतों को यह सुतों लोगों का कल्यान करत बंद कर दिया लिए पुरुसों ने इसकी महिमाख कर दी और महिला को जबद जस्ती दिया गया कि तुमें ये मंगल सुत्र मानने पढ़ेंगे तुम्हें याद तो मंगनल सूर्ट का मतलब है कि 38 वो बात है जो काले लोगों की है और जो भगवा ने बताई है इसलिए पीले दागे में है आपको याद रहें इसलिए उनको 38 मनकों को आप गले में डाल लीजिए और बीच में एक धम चक डाल लीजिए जो बाद में आया तो आपको याद रहेगा कि ये धम की बात हैं, कल्यान की बात हैं ये उसका पिर्तीक बना जब लोगोंने उन बातों पर चलना छोड़ दिया तो खाली tradition रहे गया, परंपर रहे गई लोग ये तो भूल गए कि वो मंगल क्या थे मंगल सूत क्या थे, मंगल बचन क्या थे वो कौन सी कल्यान कारी बात है थी वो कौन सी गुड टॉक्स थी, गुड थिंस थी जो हमें 38 थी, 38 थी, अपलाई करनी थी वो गले में 38 मन के बांद के बस काम खतम हो गया, और बाद में व्यापार में बदल गया, जितना जिसको बड़ा मंगल सूत जो ले सकता है सुनार जो थे, जो सुनकार थे उनके मजे आगे, वो वहाँ अपना धंदा करने लगे और उसके हिसाब से उनके मंगल सूत बिखने लगे फिर ट्रेडिशन बन गया, और फिर मंगल सूत को पती की जीवन से जोड़ दिया बेसिकली तो पती अगर उन पे चलेगा, तो उसका जीवन बचेगा पती अगर नहीं चलेगा, तो पती का जीवन खत्रे में रहेगा, ऐसे ही अगर इस्त्री 38 सूत्रों को मानेगी, 38 बातों को मानेगी तो उसका जीवन कल्यान करी रहेगा वना तो डावा डूल रहेगा, खत्म साहर रहेगा, चाहे वो सांस ले लेते रहे हैं या जीवित रहे तो वो जो मंगल सूत्र है या महा मंगल सूत हैं वो सारे मंगल सूत भगवान बुद्ने बताए हैं आप सभी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो आडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे अपने tutor पे, या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं, आप youtube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या permission लेने की बिल्कुल भी जरूत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं, वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सलभासा में बताते है हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूझी आपकी है धन्यवाद पूझ थम्सर्ण रच्छा मी घंघ्म्मंग् वोट थम्सर्ण रच्छा मी घंघ्म्मंग् सर्ण रच्छा मी घंघ्म्मंग्